ओके जी, तो आज की इस वर्कशॉप के अंदर हमने बहुत कुछ सीखा, स्टार्टिंग फ्रॉम के बेसिक Scientific Writing की क्यों जाती है, Science को पब्लिश करना क्यों ज़रूरी है, डिजिटल वर्ल्ड के अंदर अपनी अपीयरेंस बनाना क्यों ज़रूरी है, लोगों को ये बताना क्यों ज़रूरी है कि आप किसी रिसर्च का काम कर रहे हैं, लिंक्डइन, ट्विटर की प्रोफाइल और गूगल स्कॉलर की प्रोफाइल, रिसर्च गेट की प्रोफाइल और अपनी बाकी डिफरेंट प्रोफाइल्स बनाना क्यों ज़रूरी है और वहाँ पे अपनी अपडेट्स देना क्यों ज़रूरी है। अगर Science के मैदान में हम अपडेट ना देते तो आज के दौर में हमारे पास हैवी किस्म का जो इनोवेशंस का पूरा सेट पड़ा हुआ है वो ना होता। आइंस्टाइन अगर अपने पास जेब में E equal to M के एम सी स्क्वायर रख के बैठ जाते तो आज किसी को पता ना होता थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी क्या है। अगर हमारे पास डिफरेंट टूल्स फ्री में अवेलेबल ना होते तो हम क्या करते। So there are many things involve in machine learning, deep learning and artificial intelligence, जिसके ऊपर हमने आज बात की। AI टूल्स को रिसर्च में देखा, AI टूल्स का कैसे दौर दौरा चल रहा है और रिसर्च में कैसे हेल्पफुल हो सकते हैं, हमने वो देखे। हमने मोर देन ट्वेंटी टूल्स को डिस्कस किया, which was a big thing, और अल्हम्दुलिल्लाह होपफुली आप इसको यूटिलाइज भी करेंगे अपने फील्ड ऑफ रिसर्च में। हमने starting from search engines, AI search engines, how to search papers, वहाँ से लेके पैराफ्रेजिंग, AI टूल्स का यूज, समराइज करना, चीज़ों का क्वेश्चन पूछना, जीपीटी एल्गोरिथम्स को यूज़ करना, Bing AI, chat GPT, power B नहीं पावर बी आई नहीं, that was Perplexity and many other tools को हमने देखा। हमने पैराफ्रेज करके देखा, फिर at the end Google Doc को देखा, एंड then हमने स्टार्ट से एंड तक एक फ्लो और या हमने टूल्स की पाइपलाइन बनाई जिसके थ्रू हम पेपर लिख सकते हैं। होपफुली आपके लिए ये वर्कशॉप जो है वो हेल्पफुल साबित हुई होगी, और अगर हेल्पफुल साबित नहीं हुई तो I am I am not sorry for that, क्योंकि ज़ाहिर बात है आ, इसके लिए आपने साइन अप किया था, आपका फोकस रहना ज़रूरी था। मैंने कोशिश की कि बीच में हल्का हल्का टच दे के रखूँ, आपको जगा के रखूँ, लेकिन I know Science के अंदर कुछ चीज़ें शुगल के बिना भी आगे चलानी चाहिए। सारी चीज़ें शुगल में रहेंगी तो फिर हम शुगल ही करते रहेंगे। So thank you so much, आप सभी का शुक्रिया। अब हम मूव करते हैं क्वेश्चन आंसर के सेशन की तरफ, लेकिन उससे पहले अगर किसी का आज के किसी भी सेशन के सेक्शन से रिलेटेड क्वेश्चन है अपना लिख लें। अगर आप इस रिकॉर्डिंग को बाद में देख रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर इन क्वेश्चंस को पूछें, we will try to answer that.